तो आज हम एक बड़ी ट्रेंडिंग में चल रही केक बनाएंगे वह है मैंगो केक तो इसके लिए हमने मैंगो फ्यूरी जिसे हमने आमके पीसिस करकर हां शक कर डालकर इसकी प्तूरी बना ली है ओइल विनेगर मिल्क बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर तो हमने लिए है वैनिला एसेंस मेंगा और पाउडर शुगर तो आई हम बनाना शुरू करते हैं तो एक हमने चनी लिए हैं अब हम इसमें डालेंगे हमारा तूट थर्ड कप मेंगा का बेख सकते हैं आउड़ात, फैस्पून बेकिंग सोडा दिया हाव फैस्पून बेकिंग पाउडर याए हाव कप शूगर पाउडर और अब हमसे आच्छेते कितीं से वन टीव स्पून डालेंगे विनेगर और इसे एक से दो मिनिट रहने देंगे ऐसे वन डेन फोथ हम डालेंगे मैंगो प्यूरी जो हमने बनाई थी और अब हम इसे पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें हमारा मिल्क डालेंगे जो हमने विनेगर वाला बनाई था और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें तो टू-3 ड्रॉप्स वैनिल ऐसेंस डालेंगे आप चाहें तो मैंगो ऐसेंस भी डाल सकते हैं तो हमारा बैटर तैयार है आप देख सकते हैं ऐसी कंस्टेस्टन्स ही हमें रखनी है तो एक हमने मोड लिया है इसमें हम डाल देंगे बटर पेपर थोड़ा सा ओल डाल देंगे तो अब हम इसमें मेंदे से थोड़ा सा डूस्किन कर लेंगे आप चाहे तो बटर पेपर ना रखे तो आप इसमें हमारा बैटर डाल देंगे तो हमने सारा बैटर टाल दिये हैं अच्छे समी से एक बाद टैप करने हैं तो एक पते लिने हमने नमग रखा हुआ है और इसे हमने अल्डेरी प्रीहिट करने हैं और इसे टेंड रखा हैं अब हम इसमें हमारा एक मोल्ड रख देंगी और अब उपर हम टक कर इसे 20-25 मिंट करते हो हैं से निकाल लेते हैं तो इसे मनल प्रीव मेडियम पर बनाया है और इसनम अबसे थंडा होने देंगे और बाद मे निकाल लेंगे cousins साइड से इसके अच्छे से क्लियर कर लेंगे और इसे अब हम निकाल लेंगे और बटर पेपर के वज़े से आप देख सकते हैं कि इतने इसली निकल गई है इसका बटर पेपर हम निकालेंगे तब देख सकते हैं तो हम बटर पेपर निकालें इससे सीधा कर लेते हैं अब द और हमारे पास थोड़ी से आम की प्यूरी है, मैंगो प्यूरी, उसे हम इसके उपर लगाएंगे, इसके उपर हम यह हमारी मैंगो प्यूरी डाल देंगे, और आप चाहे तो इसके उपर शुगर सिरप पर डाल सकते हैं, और चैरी उन तर टॉप, हम इसमें डालेंगे, तब देख सकते हैं, आप चाहे तो इसमें मैंगो की पीसिस भी डाल सकते हैं, तो तैयार है हमारी मैंगो की, यह वीडियो और रेसी पे आपको चलेगी हो, तो लाइक कीचे शेयर किजिए, मैं लाइक इस कोकिं को सब्सक्राइ कीचे कीचे, त though thank you for watching